हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं हूं अंकिता पांडे और स्वागत है आपका studyiq प्लेटफॉर्म पर। आज हम जो एक्ट देख रहे हैं वो है sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act, या जिसे हम कह सकते हैं महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रतिषेध और प्रतितोष अधिनियम 2013। तो जैसा कि नाम से पता चलता है कि एक ऐसा एक्ट बनाया गया है जो कि वर्क प्लेस पे, मतलब जहाँ कार्यस्थल है महिलाओं का, वहाँ पे काम करने वाली महिलाओं पे अगर किसी तरीके का लैंगिक उत्पीड़न होता है, मीन sexual harassment होता है, तो उसको ना सिर्फ प्रिवेंट करे, मतलब होने से बचाए, बल्कि उसको प्रोहिबिट भी करे, मीन्स उसको उस पर किसी बात का निषेध करना ही प्रोहिबिशन होता है। तो मीन्स कोई भी ऐसा लॉ या रूल बनाया जाए जो उसको फॉरबिड करे, और साथ ही प्रतितोष या जिसको हम रिड्रेसल कहते हैं, मतलब रेमेडी भी प्रोवाइड करवाने के लिए एक पूरा एक्ट जो है वो हमने डिज़ाइन किया है। तो अगर मैं आपको बता दूं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इस एक्ट की क्या इंपॉर्टेंस है, तो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं जिसके प्री मेंस सभी में ये आ सकता है। तो आपको इस एक्ट की थोड़ी सी इन डेप्थ नॉलेज रखनी होगी, सिर्फ बेयर एक्ट से काम नहीं चलेगा। आपको ये पता होना चाहिए कि ये एक्ट जो है उसका ऑब्जेक्टिव क्या था और over the period of time कैसे लॉ इवॉल्व किया है, ताकि हम अब जो है एक पॉश एक्ट मीन्स एक prevention of sexual harassment act ला पाए हैं इतने सालों बाद। तो हम हमेशा देखते हैं कि sexual harassment जो टर्म हम सुनते हैं तो इसका एक लेमैन टर्म्स में हम मतलब पहले समझ लेते हैं। अब sexual harassment वैसे तो आपको एक्ट में ऑलरेडी सेक्शंस में दिया हुआ है जो मैं आपको आगे समझाऊंगी, बट अगर लेमैन टर्म्स में हम जान लें कि sexual harassment मतलब क्या होता है, तो किसी भी तरीके का अनवेलकम बिहेवियर, मतलब अनवांटेड बिहेवियर, अगर कोई भी सेक्सुअल अनवांटेड बिहेवियर कोई आपके साथ कर रहा है जो कि सामने वाले विमेन को किसी भी तरीके से या तो ऑफेंडेड फील कराए या ह्यूमिलिएटेड फील कराए या फिर इंटिमिडेटेड फील कराए, तो उसे हम sexual harassment कहते हैं। अब sexual harassment की जब हम बात करते हैं तो ये एक तरीके का जेंडर डिस्क्रिमिनेशन ही हम कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये विमेन के फंडामेंटल राइट्स को इन्फ्रिंज करता है। चार आर्टिकल्स हैं जो हम कंसिडर करते हैं जब भी हम sexual harassment की बात करते हैं। पहला आर्टिकल 14 जो कि राइट टू इक्वालिटी की बात करता है। तो जब भी किसी वर्क प्लेस पे किसी विमेन के साथ ये sexual harassment का इंसिडेंट होता है तो हम वो डायरेक्टली उसके राइट टू इक्वालिटी को अब्रिज करता है। सेकंड है आर्टिकल 15 जो हमें ये कहता है कि कभी भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए on the basis of sex किसी के साथ। तीसरा जो आर्टिकल 19(1) जी है जो हमें राइट प्रोवाइड करता है, राइट टू प्रैक्टिस और प्रोफेस एनी ऑक्यूपेशन, ट्रेड या बिजनेस, तो इस राइट को भी sexual harassment जो है जब वर्क प्लेस पे किसी वुमेन के साथ होता है तो इस राइट को भी एक तरीके से वो अब्रिज करता है। और साथ ही राइट टू लाइफ जो कि हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट राइट है, हम हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट फंडामेंटल राइट है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, उसको भी ये अब्रिज करता है। तो ये चार आर्टिकल्स आप हमेशा याद रखिएगा जब भी, भी आप sexual harassment की बात करते हैं एट वर्क प्लेस, किसी भी वुमेन के साथ जब ये होता है तो उसकी ये चार फंडामेंटल राइट्स को ये हिट करता है। अब अगर मैं बात करूं कि हमने हमेशा से न्यूज़पेपर्स में, आर्टिकल्स में हमेशा देखा है कि खबरें आती रहती हैं। बहुत पुराना अगर हम केस देख लें तो 1988 के रूपल देवल बजाज का एक केस था, जिसका मैंने यहाँ एक आर्टिकल आपको दिया है। ये एक ऐसा केस था जिसमें जो एक फ़ीमेल सर्वेंट थी, सिविल सर्वेंट थी, उन्होंने एक डीजीपी के ख़िलाफ़ जो है एक sexual harassment का केस किया था। ठीक है, इस केस में क्या था, ये एक सीनियर आईएएस ऑफिसर थी रूपल देवल बजाज, जिन्होंने 1988 में कंप्लेन किया था फॉर्मर डीजीपी के ख़िलाफ़, जिनका नाम था केपीएस गिल, कि उन्होंने किसी पार्टी में इनके साथ सेक्सुअल, इनको सेक्सुअली हरास किया। ट्रायल कोर्ट ने गिल को कन्विक्ट कर दिया था 1996 में और एससी ने भी इस डिसीजन को 2005 में अपहेल्ड किया। इसके अलावा जो हम अगर बहुत रीसेंट केसेस में देख लें तो अभी जो सबसे ज़्यादा न्यूज़ में केस था वो था प्रिया रमानी का केस। प्रिया रमानी जो कि एक जर्नलिस्ट थी, जिन्होंने फॉर्मर एक मिनिस्टर को, जो एम जे अकबर नाम के एक मिनिस्टर थे, उन्हें, जो कि पहले जर्नलिस्ट भी रह चुके थे, उन्हें अक्यूज़ किया था, उनके ऊपर एक्विजेशंस लगाए थे कि उन्होंने उनके साथ जो है उनको सेक्सुअली हरास किया। और पलटवार में जो एम जे अकबर थे उन्होंने एक डिफेमेशन केस लॉन्च कर दिया था, किसके खिलाफ, प्रिया रमानी के खिलाफ, जिसमें कि दिल्ली हाई कोर्ट ने उन्हें अक्विट कर दिया। तो ये जो न्यूज़ थी ये भी बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट, ऐसी न्यूज़ेस बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट रहती हैं, हमेशा आती रहती हैं। और ये दो, दो मैंने आपको इंसिडेंट बताए हैं वो आज तक के बहुत ही फेमस इंसिडेंट में या जो बहुत रैम्पेंट थे, एकदम नेशनल लाइमलाइट में थे, उन दो इंसिडेंट की बात मैंने यहाँ की है। ठीक है, अब मीटू मूवमेंट आपको पता है, ये पूरा जो इंसिडेंट था इसको हम मीटू मूवमेंट में ही कंसिडर कहते हैं, जो कि एक ग्लोबल मूवमेंट थी, जो कि बात करती थी on a global level about sexual harassment at work place. आपको याद होगा बीच में मीडिया में बहुत ज़्यादा न्यूज़ थी, जो एक्टर्स ने, बहुत सारे सिनेमा एक्टर्स ने एलिगेशंस लगाए थे बहुत सारे दूसरे मेल एक्टर्स पे रिलेटेड टू sexual harassment. तो ऐसी न्यूज़ हम हमेशा देखते रहते हैं। बट अगर हमें ये जानना है कि जो हम अभी पॉश एक्ट पढ़ रहे हैं वो कैसे over the period of time ऐसे कौन सा बहुत एक मेजर केस हुआ या एक लैंडमार्क जजमेंट कौन सा था जिसकी वजह से ये केस इतना ज़्यादा लैंडमार्क हो गया कि सुप्रीम कोर्ट को डायरेक्शंस देने पड़े यूनियन ऑफ इंडिया को ऐसा कोई एक एक्ट लाने के लिए जो कि स्पेसिफिकली इस इशू को सॉल्व करता हो, मतलब sexual harassment at work place for women के इशू को सॉल्व करता हो।
तो हम एक ही जो है जजमेंट का नाम सुनते हैं, जो कि है Vishakha and others versus state of Rajasthan and others. ठीक है, तो विशाखा जजमेंट हम हमेशा नाम सुनते हैं कि विशाखा गाइडलाइंस है या विशाखा जजमेंट है। तो हम ये देखेंगे कि over the period of time ये विशाखा जो जजमेंट है उसमें क्या-क्या चीज़ें और हुई और, और कौन-कौन से केसेस आए, कैसे ये सब ऐड अप करके एक एक्ट में नीड फील हुई कि अब एक एक्ट लाने की ज़रूरत है, जो कि 2013 में पॉश एक्ट आया। अगर हम स्टार्ट करें तो सुप्रीम कोर्ट ने जब अपना लैंडमार्क जजमेंट दिया Vishakha and others versus state of Rajasthan का, उसके बाद ही उन्होंने कुछ गाइडलाइंस दिए जिसको हम विशाखा गाइडलाइंस कहते हैं। और उस गाइडलाइंस में के बाद ही यूनियन ऑफ इंडिया को भी अपेक्स कोर्ट ने डायरेक्शन दिया कि अब एक ऐसे लॉ को बनाने की ज़रूरत है जो कि स्पेसिफिकली इस इशू को एड्रेस कर पाए। ठीक है, तो 16 साल के बाद, इस लैंडमार्क जजमेंट के 16 साल के बाद हमें पॉश एक्ट मिला, जो prevention of sexual harassment act की बात हम अभी कर रहे हैं। अब अगर मैं एवोल्यूशन ऑफ लॉ को तीन पार्ट में डिवाइड कर दूं तो मैं पहले आपको बताऊंगी कि जब विशाखा गाइडलाइंस नहीं थे उससे पहले sexual harassment at work place के केसेस को कैसे सॉल्व किया जाता था, विशाखा जजमेंट में क्या ले डाउन किया गया, और उसके बाद पोस्ट विशाखा सिनेरियो में मतलब और कौन-कौन से केसेस आए, कौन-कौन सी जजमेंट आई सुप्रीम कोर्ट की। तो सबसे पहले अगर प्री विशाखा सिनेरियो देख लें, प्री विशाखा सिनेरियो मतलब जब गाइडलाइंस नहीं आए थे तब अगर वर्क प्लेस पे मीन्स कार्यस्थल पे किसी भी विमेन के साथ sexual harassment होता था तो दो सेक्शंस जो थे आईपीसी के वो हमेशा ही अट्रैक्ट होते थे। ठीक है, तो जो पहला सेक्शन है वो है सेक्शन 354। ठीक है, सेक्शन 354 बात करता है असॉल्ट और criminal force to women with intent to outrage her modesty. ठीक है, ये जो सेक्शन है वो ये बात करता है कि जब भी कोई भी with the intention to insult the modesty of any women कोई शब्द कहता है, कोई भी साउंड, कोई भी जेस्चर, कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट एग्जिबिट करता है उस वुमेन को कि वो उसकी प्राइवेसी को इंट्रूड करे, मतलब उसकी प्राइवेसी के साथ जो है उसको डिस्टर्ब करे, तो इसको हम किस में ला देते हैं, सेक्शन 354 आईपीसी इसमें अट्रैक्ट हो जाता है। ठीक है, दूसरा है सेक्शन 509 जो कि बात करता है ऐसे वर्ड, जेस्चर या एक्ट की जो कि किसी विमेन की मॉडेस्टी को इंसल्ट करने के पर्पज़ से बोला जा रहा है। तो इसमें कौन सा सेक्शन अट्रैक्ट होता है, सेक्शन 509। तो मतलब जब ये सारे गाइडलाइंस नहीं थे तो बेसिकली ये दो आईपीसी के सेक्शंस आते थे जब sexual harassment का कोई केस आता था। अब सबसे इम्पॉर्टेंट है विशाखा जजमेंट। नाम विशाखा है क्योंकि एक एनजीओ का नाम था जिस बैनर के अंडर रिट पिटिशंस फाइल हुई थी, बट इस पूरे सिनेरियो में जो इन्वॉल्व लेडी हैं उनका नाम है भंवरी देवी।
जो भंवरी देवी थी ये राजस्थान में काम कर रही एक वर्कर थी, जो कि बेसिकली एक दलित वुमेन थी, जिनको हम साथी कहते हैं। वो वर्क कर रही थी रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम में, गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान के अंडर एक रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम था, उसमें ये काम कर रही थी, ठीक है। और वहाँ पे एक कैंपेन चल रहा था, वो कैंपेन था अगेंस्ट चाइल्ड मैरिज, मीन्स बाल विवाह के खिलाफ ये कैंपेन चल रहा था पूरा। अब इस बाल विवाह के खिलाफ जो कैंपेन था उसमें इन लोगों का काम यही था, ये जो मेंबर्स थे इनका काम यही था कि वो लोगों को समझाएं कि कैसे जो बाल विवाह है ये एक कुप्रथा है, उसको कैसे छोड़ना चाहिए अब, या कैसे अब इसको ख़त्म कर देना चाहिए, जो कि उस वक्त राजस्थान के बहुत सारे एरियाज़ में तभी भी फॉलो किया जा रहा था। भंवरी देवी ने यही किया था कि उन्होंने एक बच्ची का बाल विवाह होने से रोकने की कोशिश की, जिसकी वजह से विलेजर्स ने क्या किया, उन्हें बहुत डराया धमकाया, साथ ही उनका जो सामाजिक बहिष्कार होता है, सामाजिक बहिष्कार उनका कर दिया, ठीक है। और सितंबर 1992 में उनके साथ ये इंसिडेंट हुआ कि जो पांच विलेजर्स ने, पांच गांव वालों ने, जो कि एक अपर कास्ट से बिलोंग करते थे, उन्होंने उनके हस्बैंड के प्रेजेंस में उनका रेप किया। तो इस पूरे इंसिडेंट के बाद जब Bhanwari Devi went to the police station न्याय पाने के लिए, तो उन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स का को फेस करना पड़ा। इवन जो ट्रायल कोर्ट थी उन्होंने भी अक्यूज़ को जो है रिहा कर दिया, अक्विट कर दिया। जब ये हालत देखी, इस केस की हालत जब देखी वुमेन राइट एक्टिविस्ट या जो भी लॉयर्स थे इंडिया के, तो उन्होंने एक पीआईएल फाइल की। पीआईएल मतलब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक फ़ाइल किया और उसका बैनर नेम जो था विशाखा के अंडर अंडर रखा, मतलब विशाखा एक एनजीओ था बेसिकली। और ये पूरा रिट पिटिशन इसीलिए फ़ाइल हुआ ताकि सुप्रीम कोर्ट का जो ध्यान है वो इस तरफ खींचा जाए कि ये जो sexual harassment हो रहा है, वुमेन का प्लाइट जो है, मतलब वुमेन की जो कंडीशन है, जहाँ पे भी वो काम करने जा रही है वहाँ उनके साथ कैसा बिहेवियर हो रहा है, मतलब उन्हें कैसे सेक्सुअली एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, उन इश्यूज़ की तरफ सुप्रीम कोर्ट का ध्यान खींचना ही इस पूरे रिट पिटिशन का पर्पस था। अब हुआ क्या, सुप्रीम कोर्ट के पास एक्चुअली उस वक्त कोई स्पेसिफिक लॉ नहीं था जो वो अप्लाई कर पाएँ जजमेंट में। तो इस जजमेंट में उन्होंने कुछ गाइडलाइंस दी और इन गाइडलाइंस को ही हम क्या कहते हैं, विशाखा गाइडलाइंस। अब इन गाइडलाइंस में ये लिखा हुआ था कि एम्प्लॉयर्स जो हैं, मतलब जो दूसरे लोगों को रख रहे हैं काम पे, महिलाओं को रख रहे हैं काम पे, उनको पूरा एक मैकेनिज्म बनाना है, मतलब एक पूरा एक ऐसा सिस्टम डिज़ाइन करना है जिसमें अगर किसी महिला के साथ ऐसी कोई घटना होती है तो उसको रेमेडी देने की या उसको कंपनसेशन देने की पूरी व्यवस्था हो, ठीक है। रिड्रेसल सिस्टम हो, रेमेडी या कंपनसेशन देने का सिस्टम हो, अगर निवारण का पूरा सिस्टम हो अगर किसी के साथ कोई गलत चीज़ होती है, ठीक है।
अब विशाखा गाइडलाइंस को लॉ की तरह ट्रीट किया गया अंडर आर्टिकल 141। आर्टिकल 141 जो है ये बेसिकली बात करता है कि जो भी लॉ एससी डिक्लेयर करता है वो क्या होता है, दूसरे कोर्ट्स पे बाइंडिंग होता है। तो इसको आर्टिकल 141 के अंडर लॉ की तरह ट्रीट किया गया। और विशाखा गाइडलाइंस को अगर हम बात करें कि जब फ्रेम कर रहा था सुप्रीम कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट ने कौन से कन्वेंशन का सहारा लिया, तो ये कन्वेंशन याद रखिएगा, convention on elimination of all forms of discrimination against women. ये एक तरीके की बेसिकली एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, जो इंटरनेशनल बिल ऑफ राइट्स भी इसको कहते हैं विमेन के लिए, जो इसी बारे में बात करती है कि आखिर डिस्क्रिमिनेशन होता क्या है और कैसे जो नेशंस हैं वो क्या-क्या एक्शन ले सकते हैं इस डिस्क्रिमिनेशन को हटाने के लिए। तो इस पूरे ट्रीटी को, क्योंकि इंडिया इसका सिग्नेटरी था, तो इसलिए इसका हेल्प लिया सुप्रीम कोर्ट ने विशाखा गाइडलाइंस को फ्रेम करने में। ठीक है, विशाखा गाइडलाइंस जो थे जब वो फ्रेम हुए तो उनमें ये आया कि ये आर्टिकल 32 के अंडर जा रहे हैं, क्योंकि आर्टिकल 32 के अंदर हमें right to move supreme court मिलता है। तो ये जो है विशाखा गाइडलाइंस दोनों सेक्टर्स पे, मीन्स प्राइवेट हो या गवर्नमेंट सेक्टर हो, दोनों पे ही अप्लाई करने वाले थे। और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ये तब तक अप्लाई करेंगे जब तक कि हम लोग एक लॉ, एक स्पेसिफिक लॉ नहीं ले आते हैं सिर्फ इस इशू को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, अब जब विशाखा गाइडलाइंस आ गए उसके बाद से जो केसेस हुए उसमें क्या हुआ ये देख लेते हैं। पहला जो केस आया विशाखा गाइडलाइंस के आने के बाद वो था apparel export promotion council versus A K Chopra. इस जो ये पूरा जजमेंट था इसमें सुप्रीम कोर्ट ने एम्फेसाइज़ किया कि हमने विशाखा क्योंकि गाइडलाइंस ले आ चुके थे तो उसी को फिर से एम्फेसाइज़ किया और एक सीनियर ऑफिसर जो कि एक फ़ीमेल एम्प्लॉय को सेक्सुअली हरास करने के आ, का एक्यूजेशन जिन एक्यूजेशन जिस पे लगा हुआ था, तो उनके वो ऑलरेडी गिल्टी उनको प्रूफ किया जा चुका था कोर्ट में, तो उन्होंने उस जो पूरा डिसीजन था उसको अपहेल्ड कर दिया। मतलब उनको डिसमिस किया जा रहा था, उनके डिसमिसल को अपहेल्ड कर दिया, उनको डिसमिस कर दिया गया। और यहाँ पे क्या किया कोर्ट ने, जो sexual harassment की हम अभी तक बात कर रहे थे उसकी डेफिनेशन को थोड़ा सा बढ़ा दिया। अब क्या था, उन्होंने कहा कि sexual harassment के किसी भी एक्ट के लिए ज़रूरी नहीं है कि फ़िज़िकल कॉन्टैक्ट हो। मैंने आपको जैसे बताया था ना कि sexual harassment किसी भी तरीके का हो सकता है, वो फिज़िकल भी हो सकता है, वो वर्बल भी हो सकता है, वो रिटन भी हो सकता है। तो यहाँ पे इसी चीज़ की बात की गई कि ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई sexual harassment कर रहा है तो आपको फिज़िकली आपसे कांटेक्ट करे, वो किसी भी तरीके का हो सकता है। और sexual harassment में ऐसी जब डेफिनेशन जो आप देखेंगे तो उसमें पूरा बाकायदा चार पांच ऐसी चीज़ें दी हुई हैं कि ये सारी चीज़ें अगर होती हैं तो ये sexual harassment के अंदर आएंगी। उसमें सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स देना, टिप्पणियाँ करना, जोक्स करना, ये सब आता है अगर वो सेक्सुअल नेचर का हो तो।
इसके बाद सेकेंड जो हमारा केस था वो Medha Kotwal Lele and others versus Union of India का था। ये बेसिकली एक एनजीओ की तरफ से किया गया था। जो ये मेधा कोटवाल थी ये बेसिकली एनजीओ से बिलोंग करती थी, जिसका नाम आलोचना था। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक लेटर लिखा और ये बताया कि विशाखा गाइडलाइंस तो आ चुके हैं, फिर भी अभी भी जो विशाखा गाइडलाइंस है वो इफ़ेक्टिवली इम्प्लीमेंट नहीं हो रहे हैं, मतलब उनका इम्प्लीमेंटेशन जो है उसमें लैक है, वो सही से लागू अभी भी नहीं किए जा रहे हैं, उनको फॉलो नहीं किया जा रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनके उस लेटर को ही एक रिट पिटिशन में बदल दिया और सारे स्टेट गवर्नमेंट्स को भेजा और उन्होंने कहा कि स्टेट गवर्नमेंट जो है एफिडेविट्स के थ्रू ये बताएं कि अभी तक विशाखा गाइडलाइंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए, लागू करने के लिए उन्होंने क्या-क्या मेजर्स लिए हैं। ठीक है, तो उन्होंने क्या-क्या मेजर्स लिए, जब स्टेट गवर्नमेंट्स ने अपना एफिडेविट फाइल किया तो सुप्रीम कोर्ट को ये पता चला कि अभी तक जो इम्प्लीमेंटेशन, इम्प्लीमेंटेशन है विशाखा गाइडलाइंस का वो कहीं भी सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, मतलब कहीं भी किसी भी स्टेट में सेटिस्फाइड नहीं थे कि विशाखा गाइडलाइंस को एकदम अच्छे से लागू किया गया है, हर जगह बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी। ठीक है, अब सुप्रीम कोर्ट ने इसके अलावा ये भी कहा कि अगर विशाखा गाइडलाइंस का कहीं नॉन कंप्लायंस होता, मतलब मान लीजिए कहीं पे कोई केस जा रहा है, वहाँ पे जो भी अथॉरिटीज़ हैं वो विशाखा गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो उन्होंने अग्रीव पर्सन को, जो विक्टिम है, उसको ये राइट दिया कि आप जो है रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट्स को भी अप्रोच कर सकते हैं। ये राइट सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि अगर कहीं विशाखा गाइडलाइंस नहीं फॉलो हो रहे हैं तो आप हाई कोर्ट के पास भी जा सकते हैं। इसके बाद मैंने एक लेजिस्लेटिव टाइमलाइन दी है आपको कि कैसे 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 बिल ड्राफ्ट हुआ, फिर कब वो लोकसभा में गया, कब राज्यसभा में गया, इसकी पूरी मैंने एक टाइमलाइन दी है आपको। सबसे पहले स्टार्टिंग में 2007 ये बिल जो है यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया। ठीक है, 2010 में ये लोकसभा में गया और 2012 में ये अमेंड हुआ और फिर से लोकसभा में इंट्रोड्यूस कराया गया। तो ये सब आपके लिए नहीं इंपॉर्टेंट है। अब इंपॉर्टेंट क्या है वो मैं बता दे रही हूँ। एक तो ये इंपॉर्टेंट है कि किस दिन ये बिल लोकसभा ने पास किया, सितंबर थ्री 2012। फरवरी 26 को ये राज्यसभा ने पास किया। अप्रैल 23 2013 को फाइनली इस एक्ट को जो है प्रेसिडेंट का एसेंट मिल गया और ये एक्ट नंबर 14 ऑफ 2013 कहलाया। तो ये याद रखिएगा कि कौन सा नंबर का एक्ट है। ठीक है, एक्ट नंबर 14 ऑफ 2013। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो डेट है वो है दिसंबर 9 2013, जिस दिन से ये it came into force. ठीक है, जिस दिन से ये इफेक्टिव हुआ। तो इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ जो वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट है उन्होंने दिसंबर 9 2013 को पॉश एक्ट और पॉश रूल्स के लिए, कुछ रूल्स भी आए थे एक्ट के साथ, उनके लिए इसको इफेक्टिव डेट बताई। ठीक है, तो ये जो दिसंबर 9 2013 वाली डेट है ये ज़रूर से याद रखिएगा, और अप्रैल 23 2013, साथ ही एक्ट नंबर कौन सा था। अब हम एक, क्योंकि ये इंट्रोडक्टरी लेक्चर है तो हम एक थोड़ा सा ओवरव्यू लेंगे पॉश एक्ट का। इसमें कौन कौन सी जो बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। पहला ये है कि इसका जुरिस्डिक्शन जो है एक्सटेंड करता है पूरे होल ऑफ इंडिया में। इसमें आठ चैप्टर हैं और थर्टी सेक्शंस हैं। ये ज़रूर याद रखिएगा कितने चैप्टर हैं कितने सेक्शंस हैं, ठीक है। उसके बाद क्या, ये एक्ट जो है कुछ प्री रिक्विजिट्स हैं इस एक्ट के अप्लाई होने के लिए, मतलब ये चीज़ें अगर होंगी तभी ये एक्ट अप्लाई होगा। तो उसमें पहली चीज़ है कि वुमेन को वो sexual harassment जो वो फेस कर रही है वो उसके कार्यस्थल पे होना चाहिए। जब कार्यस्थल पे होगा तभी ये एक्ट वहाँ पे अप्लाई करेगा, वरना ये एक्ट अप्लाई नहीं करेगा, ठीक है। दूसरा ये है कि ये एक्ट जो है जेंडर न्यूट्रल लेजिस्लेशन नहीं है। क्यों जेंडर न्यूट्रल नहीं है? क्योंकि ये सिर्फ विमेन को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। अब ऐसा हो सकता है कि जो एम्प्लॉयर्स हैं वो अपनी पॉलिसी को ऐसे एक्सटेंड कर लें कि वो मेन को भी इसमें जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाने लगे, बट इस एक्ट को जो है, ये एक्ट जो है वो स्पेसिफिकली वुमेन है के लिए है, ठीक है। तो ये कोई जेंडर न्यूट्रल लेजिस्लेशन नहीं है, ठीक है। मतलब ये दोनों जेंडर्स के लिए नहीं है, मेल्स फीमेल दोनों के लिए नहीं है, सिर्फ फीमेल्स के लिए है, ठीक है। ये एक्ट अप्लाई करता है ऑर्गेनाइज सेक्टर पे भी और अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स पे भी। मतलब ऑर्गेनाइज सेक्टर्स वो जो जिनके एम्प्लॉयमेंट टर्म्स वगैरह फिक्स्ड रेगुलर रहते हैं, और अनऑर्गेनाइज सेक्टर मीन्स उसका जस्ट उल्टा, मतलब जहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टर्म्स ना फिक्स्ड हो ना रेगुलर हो, ठीक है। तो ये एक्ट दोनों तरीके के सेक्टर्स पे अप्लाई करते हैं। जो इस एक्ट का सबसे इम्पॉर्टेंट फीचर है वो ये है कि यहाँ पे कुछ कमिटीज़ को सेटअप करने की बात की गई है रेमेडी प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। वो कमिटीज़ कौन सी हैं? जैसे इंटरनल कंप्लेंट्स कमिटी और लोकल कंप्लेंट्स कमिटी, इनको सेटअप करने की बात की गई है। और जो एक सबसे अच्छी बात इस एक्ट की है, जो मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि ये एक तरीके से फेयर, जो कहते हैं ना कि फेयर डिसीजन आएगा, फेयर जजमेंट की बात करता है, तो ये एक्ट फॉल्स प्रोसिक्यूशन की पॉसिबिलिटी को भी कंसीडर करता है। मतलब जैसे कभी कभी क्या होता है, कोई वुमेन किसी तरीके के मैलिफाइड इंटेंशन के साथ, गलत इंटेंशन के साथ फॉल्स जो है केस या कंप्लेंट कर देते हैं, तो अगर इस एक्ट के तहत ऐसे भी प्रोविजंस हैं जो ये बताते हैं कि अगर आप मैलिशियस कंप्लेंट कर देते हैं या गलत कंप्लेंट किसी के ख़िलाफ़ करते हैं, वो सही में ऐसा होता नहीं है लेकिन आप किसी गलत इंटेंशन के साथ किसी के ख़िलाफ़ कंप्लेंट कर देते हैं, तो वहाँ पे भी आपके लिए एक प्रोविज़न है जिसमें आपको पनिशमेंट दी जा सकती है। और ऐसा एक केस में हुआ था जो Anita Suresh versus Union of India का केस था, इसमें फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का जो है फ़ाइन लगाया गया था जिस वुमेन ने फॉल्स कंप्लेंट लिखवाई थी, ठीक है।
अब अगर हम इससे आगे बढ़ें तो हम डेफिनेशन क्लॉज ही आज पढ़ेंगे, और डेफिनेशन क्लॉज में भी हम तीन चीज़ों का, तीन चीज़ों के बारे में आज पढ़ेंगे जो मुझे लगता है अभी आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो हम सारे सेक्शंस को ही पढ़ने वाले हैं, सारे सेक्शंस को हम लोग लाइन से पढ़ेंगे, बट आज के लिए क्योंकि ये एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर है तो मैं आपको पहले तीन सेक्शन जो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है वो पढ़ाऊँगी। उसमें एक है सेक्शन टू का क्लॉज ए जो अग्रीव्ड वुमेन की बात करता है, क्लॉज ई जो डोमेस्टिक वर्कर की बात करता है, और सबसे इम्पॉर्टेंट जो एन क्लॉज है जो sexual harassment की बात करता है, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले देख लेते हैं अग्रीव्ड वुमेन। ठीक है, तो अग्रीव्ड वुमेन जिसको आप क्या कहते हैं, व्यथित महिला, मतलब जो महिला जो विक्टिम है, उसका मतलब क्या होता है, तो उसका मतलब आप दो तरीके से लिख सकते हैं। ठीक है, दो तरीके से आप समझ सकते हैं। पहला, अगर किसी कार्यस्थल के रिलेशन में, मतलब कोई वर्क प्लेस के रिलेशन में अगर बात हो रही है तो, और अगर किसी ड्वेलिंग प्लेस के रिलेशन में बात हो रही है, ड्वेलिंग प्लेस में जहाँ कोई रहता है, ठीक है, तो in relation to work place, in relation to dwelling place और हाउस, ऐसे आप समझिए कि कोई व्यथित महिला है तो उसका मतलब क्या होगा। अगर हम कहते हैं ये अग्रीव्ड वुमेन है या ये विक्टिम है तो उसका मतलब क्या होगा, दो मतलब हो सकता है। पहला हो सकता है अगर वो वर्क प्लेस पे है तो कोई भी वुमेन, कोई भी वुमेन जो किसी भी एज की हो, ठीक है, चाहे वो एम्प्लॉयड हो या ना हो, मतलब वो नियोजित हो या ना हो, ठीक है, अगर वो ये एलिगेशन लगाती है या आरोप लगाती है कि उसके साथ उसको सेक्सुअली हरास किया गया है रिस्पोंडेंट के थ्रू, तो वो एग्रीव्ड वुमेन हो जाएगी। ठीक है, अगर सेकंड की बात करें, अगर कोई ड्वेलिंग प्लेस या हाउस है जहाँ कोई रहता है, तो कोई भी वुमेन किसी भी एज की जो ऐसे जगह पे एम्प्लॉयड है, ठीक है, जो ऐसी जगह पे एम्प्लॉयड है, वो क्या हो जाएगा, वो क्या हो जाएगी, अग्रीव्ड वुमेन या जो व्यथित महिला उसको कहेंगे हम। ई जो हमारा क्लॉज है वो बात करता है कि डोमेस्टिक वर्कर हम किसको कहते हैं। डोमेस्टिक वर्कर मीन्स जो आपका जो गृहस्थी वाले जो घरेलू कर्मचारी होते हैं ना, उनको डोमेस्टिक वर्कर कहते हैं। तो मान लीजिए आपके घर में कोई काम करने वाली आती है तो उसको हम घरेलू कर्मचारी कहेंगे। वो क्या करती है, घर के काम करती है और उसके बदले में उसे रेम्यूनरेशन या जिस भी तरीके से उसे पे किया जाता हो। ठीक है, अब हो सकता है कि वो टेम्परेरी बेसिस पे हो या परमानेंट बेसिस पे रखी गई हो, या वो पार्ट टाइम काम करती है या फुल टाइम काम करती है, उससे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, वो जिस भी तरीके से रखी गई है, आपने उसे डायरेक्टली रखा है, किसी एजेंसी के थ्रू आई है, या फिर टेम्परेरी बेसिस पे आपने रखा है या परमानेंट बेसिस पे रखा है, थोड़े टाइम के लिए काम करवाते हैं या पूरे दिन के लिए वो काम करती है, ये सब चीज़ें मैटर नहीं कर कर सकती। इन सभी केसेस में वो क्या है, डोमेस्टिक वर्कर कहलाएगी। लेकिन डोमेस्टिक वर्कर में कौन इंक्लूड नहीं होगा, तो ये नहीं इंक्लूड करता है any member of the family of the employer, मतलब जो रिस्पोंडेंट है उसकी फैमिली के किसी मेंबर को हम डोमेस्टिक वर्कर में नहीं रख सकते, ठीक है। अब सबसे इम्पॉर्टेंट डेफिनेशन जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, सीधे सेक्शन पूछ लिया जाएगा या डेफिनेशन ही पूछ ली जा सकती हैं, वो है sexual harassment की। तो जो टू एन है वो बात करता है कि sexual harassment में कौन कौन से एक्ट्स आते हैं, मतलब कौन कौन सी चीज़ें होंगी तो हम इसे sexual harassment कंसीडर करेंगे। सबसे पहला है physical contact and advances. Physical contact means किसी तरीके का कोई भी शारीरिक संपर्क अगर होता है या एडवांसेस होते हैं तो उसे हम sexual harassment में कंसिडर करेंगे। अब जैसे मैंने आपको पहले समझाया था ना कि कोई भी एक्ट है अगर वो अनवेलकम्ड है, वन साइडेड है, अनवांटेड है, तो वो क्या हो जाता है, sexual harassment कहलाता है। सेकंड है अ डिमांड और रिक्वेस्ट फॉर सेक्सुअल फेवर। किसी भी तरीके का मांग रखना, किसी भी मतलब अगर कोई किसी महिला से किस तरीके की मांग रखता है जो कि किसी सेक्सुअल नेचर की मांग होती है, तो उसे भी हम sexual harassment कहेंगे। साथ ही सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क, मतलब किसी के जेंडर पे, जैसे वुमेन है तो उसके जेंडर से रिलेटेड किसी तरीके की कोई टिप्पणी करना, ये भी sexual harassment में कंसीडर होता है ये एक्ट। फोर्थ है शोइंग पोर्नोग्राफी, मीन्स किसी को पॉर्न पोर्नोग्राफी रिलेटेड कोई भी मटेरियल दिखाना, चाहे वीडियो हो, फिल्म हो, फोटो हो, कुछ भी हो, ऐसा कोई मटेरियल दिखाना किसी विमेन को, वो भी क्या कहलाएगा, sexual harassment का ही एक्ट कहलाएगा। और फिफ्थ है, फिफ्थ जो दिया गया है पार्ट, उसने क्या किया है, sexual harassment का जो पूरा स्कोप है ना वो बढ़ा दिया है। मतलब वो बहुत सारी चीज़ों को हम लोग sexual harassment में कंसीडर कर सकते हैं इस पार्ट की वजह से। Any other unwelcome physical, verbal और non verbal conduct of sexual nature, मतलब सेक्सुअल नेचर का और कोई भी एक्ट जो अनवेलकम्ड हो, चाहे वो फिजिकल हो, वर्बल हो या नॉन वर्बल हो, मीन्स बोल के कोई आपको कुछ ऐसा कह रहा है सेक्सुअल नेचर का जो आपको ऑफेंड कर दे रहा है, या फिर फिजिकली कांटेक्ट मतलब कोई शारीरिक संपर्क आपसे कर रहा है, या किसी भी दूसरे तरीके से कोई ऐसा आचरण कर रहा है, कोई ऐसा कंडक्ट कर रहा है कि वो आपको किसी तरीके से इंटिमिडेट या ह्यूमिलिएट कर रहा है, तो वो किस में आ जाएगा, sexual harassment में आ जाएगा। तो आपको ये याद रखना है कि ये पांच जो चीज़ें हैं, ये पांच जो एक्ट्स हैं या बिहेवियर है, इसको हम sexual harassment में रखते हैं। पहला क्या, फिजिकल कॉन्टैक्ट एंड एडवांसेस। दूसरा, अगर आप किसी से डिमांड करते हो कोई सेक्सुअल फेवर के लिए।
तीसरा, कोई तरीके की टिप्पणी करना किसी लिंग से रिलेटेड, ठीक है, वुमेन की ही बात हो रही है यहाँ पे, ये याद रखिएगा। शोइंग पोर्नोग्राफी, किसी वुमेन को कुछ पोर्नोग्राफिक मटेरियल दिखाना। और फिफ्थ, मतलब किसी भी तरीके का कोई भी ऐसा कंडक्ट जो सेक्सुअल नेचर का हो और अनवेलकम्ड हो, चाहे वो फिजिकल हो, वर्बल हो, किसी भी तरीके का हो, ठीक है। अब जो सेक्शन थ्री है हमारा, वो बात करता है प्रिवेंशन ऑफ सेक्सुअल असॉल्ट की। इस सेक्शन में यही कहा गया है कि किसी भी महिला के साथ sexual harassment at work place नहीं होना चाहिए, ठीक है। और उसमें कुछ सर्कमस्टांसेस दिए हैं, मीन्स दिया है कि ये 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 अगर होगा, ये सर्कमस्टांसेस अगर होंगे, पाँच छः सर्कमस्टांसेस आपको दिए हैं, अगर इनका रिलेशन sexual harassment से किसी भी तरीके से होता है तो ये भी sexual harassment ही माना जाएगा, ठीक है। इसमें सबसे पहले है इम्प्लाइड या explicit promise of preferential treatment in her employment. अब आप, मैं ये जो पाँच या छः पॉइंट है मैं आपको ऐसे समझा देती हूँ कि कभी-कभी क्या होता है वर्क प्लेस पे दिस फॉर that वाली जो पूरी चलती है कि मतलब आप आ, कोई विमेन से अगर ऐसे कहता है कि ये करने पे आपके साथ इस तरीके का ट्रीटमेंट किया जाएगा, तो ये भी sexual harassment का ही पार्ट हो जाता है। कोई भी अगर बोल के, एक्सप्लिसिट मीन्स डायरेक्टली बोल के या इनडायरेक्टली किसी से भी कोई प्रॉमिस करता है कि आपको कोई प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट मिलेगा, मीन्स कोई अलग ट्रीटमेंट मिलेगा, आपको प्रेफरेंस दी जाएगी, आपके साथ कोई पार्शियलिटी होगी, पार्शियल ट्रीटमेंट आपके साथ किया जाएगा अगर आप ये करते हो या ये एक्ट करते हो तो, तो ये भी sexual harassment का ही पार्ट माना जाएगा। मीन्स कि अगर उसको आप वादा करो कि अगर ये सेक्सुअल नेचर का एक्ट आप करोगे तो आपको ये ट्रीटमेंट दी जाएगी, तो ये भी sexual harassment माना जाएगा, ठीक है। सेकंड ये कहता है इम्प्लाइड या explicit threat of detrimental treatment, मतलब आप किसी को धमकी दे रहे हो, आप वुमेन को धमकी दे रहे हो, कोई भी इंसान, कोई भी जो मेल है वो वुमेन को धमकी दे रहा है कि अगर तुमने ये नहीं किया तो तुम्हारे साथ ऐसे बुरा व्यवहार किया जाएगा, या धमकी दे रहे हैं किसी भी तरीके की आप उसको कि आपके एम्प्लॉयमेंट में आपके साथ ऐसा गलत ट्रीटमेंट किया जाएगा, बुरा व्यवहार किया जाएगा, तो वो भी जो है sexual harassment में ही माना जाएगा, ठीक है। थर्ड है इम्प्लिसिट, इम्प्लाइड और explicit threat about her present और फ्यूचर एम्प्लॉयमेंट स्टेटस। अब कहा जाए कि तुम अगर ऐसा नहीं करोगी तो तुम्हें नौकरी से निकाल देंगे, तो इस तरीके का कोई भी उसको धमकी देना उसके एम्प्लॉयमेंट स्टेटस से रिलेटेड, वो भी sexual harassment में कंसिडर किया जाएगा। फोर्थ है इंटरफेरेंस विद हर वर्क और क्रिएटिंग एन इंटिमिडेटिंग और ऑफेंसिव और hostile work environment for her. मतलब कोई भी लड़की अगर कोई सेक्सुअल फेवर आप मांग रहे हैं, कोई मेल मांग रहा है और अगर उसे नहीं मिल रहा है तो उसके लिए ऐसा वर्क एनवायरनमेंट जो है क्रिएट कर देना जिसमें वो ह्यूमिलिएटेड फील करे, या उसे नीचा दिखाने वाला वर्क एनवायरनमेंट, या उसके लिए वहाँ पे काम करना मुश्किल कर दे, ऐसा कोई वर्क एनवायरनमेंट क्रिएट करना, ये भी या फिर उसको उसके वर्क में किसी तरीके की दखल अंदाज़ी करना, वो काम कर रही है उसके काम से किसी तरीके की दखल अंदाज़ी करना, ये भी किस में आ जाएगा, sexual harassment में ही कंसीडर किया जाएगा। और कोई भी ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटमेंट जो उसके हेल्थ या सेफ्टी को अफेक्ट करे, मतलब आप उसे किसी भी तरीके से अगर ह्यूमिलिएट कर रहे हैं, छोटा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, बुरा फील करवा रहे हैं, उसकी हेल्थ से रिलेटेड उसके साथ बुरा व्यवहार कोई भी कर रहे हैं जो कि उसकी हेल्थ, उसकी सेफ्टी को किसी भी तरीके से जो है अफेक्ट कर रहा है, तो वो भी किस में आ जाएगा, sexual harassment में ही कंसीडर किया जाएगा। ठीक है, अब इसके साथ हम सारे बाकी जो अपने तीस सेक्शंस हैं वो सब पढ़ेंगे, सारे डेफिनेशन में जितने भी क्लॉसेज हैं सब पढ़ेंगे हम। आप चाहें तो हमारे जुडिशरी के सारे एग्जाम्स के कोर्सेज जो हैं, स्मार्ट कोर्सेज ऑलरेडी studyiq ने लॉन्च कर दिया है, आप इसे ऐप पे देख सकते हैं। Thank you so much.